हेलो एवरीवन मैं हूँ बीनया और टैंगी केचन में आपका स्वागत है आज हम आलू बड़े बनाएंगे अक्सर आलू बड़े को तलके बनाया चाता है पर आज हम आलू बड़ा हेल्दी बनाएंगे आज हम आलू बड़ा को देल से सिक्के बनाएंगे तो चली हम आलू ब बड़ा बनाना शुरू करते हैं आलू बड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन आलू आलू को मैंने बॉल करके फिर छील के लिया हुआ है आधा कब बेशन, एक चुटा चमद चावल का आठा चावल का आठा डाने से बोंडा है, वो काफी क्रिस्पी बनते हैं तेल हम लेंगी जरूरत अनुसार आधा चुटा चमद नीम्बू का ज्यूस आधा चुटा चमद लाल मीच पावडर वनफ़ोर्थ कब धनिया, धनिया को मैंने धोके फिर काटके लिया हुआ है पींच बेकिंग सोड़ा, एक हरी मीच और चुटा टुकड़ा अद्रक का दोनों की पेस्ट मैंने साथ मेर बना के लिया हुई है आधा चुटा चमद जीरा, नमक हमने की स्वाद अनुसार, पींच ओफ हिंग कुछ मैंने यहां पे हल्दी ली हुई है और आधा चुटा चमद गरम मसाला तो चलिए हम वड़ा बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम आलू वड़ा के लिए उसका बैटर बनाएंगे बैटर बनाने के लिए हम बेसन के बरतन में चावल का आठा डालेंगे अगर आप चाहे तो कॉनफोर का भी समाल कर सकते हैं चावल का आठा और कॉनफोर डालने से वड़े हो काफी क्रिस्पी बनते हैं वनफोर चुटा चमद हम लाल मिच पावडर डालेंगे और पीम चौफ हम हल्दी डालेंगे नमक हम स्वाद अनुसा डालेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका बैटर बनाएंगे पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि बैटर ने वो पतला ना बने बैटर को हम हिला दे बैटर की consistency मैंने कुछ इस प्रकार के लिए हुई है बैटर मैंने ज़्यादा गाड़ा और ज़्यादा पतला नहीं किया तो चलिए बैटर बनके तयारे तो अब हम बैटर को ढखके रख देते और stuffing बनाएंगे सबसे पहले हम आलू को smash करेंगे आलू को आप smasher या फीर हातों की सायत ऐसे भी smash कर सकते है stuffing के लिए हम तड़का लगाएंगे तड़का लगाने के लिए मैंने कड़ाय को gas के उपर रखाए और एक छोड़ा चमच हम तेल डालेंगे तेल गरम हो गया है तेल में हम जीरा डालेंगे और जीरा को हमको सेकंड सक भुनने दे जीरा भुन गया है तो अब हम हिंग डालेंगे और gas का flame हम स्लो करेंगे और अद्रक और हरी मिर्ची की पेस डालेंगे और smash किया हुआ आलू भी हम डाल देंगे अब सारे हम मसाले डालेंगे गरम मसाला लाल मीच पाउड़र हल्दी पाउड़र नमक हम स्वाध दनू सा डालेंगे सब को हिला दे आलू में मसाले यह अच्छी तरह से मिक्स हो गए तो अब हम गेस का flame बंद करेंगे नीमू का जूस हम गेस का flame बंद करने के बात में डालेंगे तो अब हम नीमू का जूस और काटा हुआ धनिया डालेंगे और धनिया डालके इसे अच्छी तरह से हिला दे और स्टफिंग को हम किसी पेट में निकाले ताकि स्टफिंग है वो ठंडा हो जाए स्टफिंग ठंडा हो गया है तो हाथों में हम थोड़ा सा तेल लेंगे ताकि स्टफिंग है वो चिपके ना तेल से इसे ग्रीज करेंगे और बड़ी नीमू के साइस का हम मित्रन लेंगे और गोल गोल आलू बड़ा बनाएंगे अलू बड़ा को हम अपम मेकर में सेकेंगे तो अपम मेकर के सांचे की साइस का हम अलू बड़ा बनाएंगे और तयार किया हुआ अलू बड़ा को हम प्लेट में रखेंगे इस प्रकार हम सारे अलू बड़ा को हम तयार करेंगे और प्लेट में रखेंगे सारे आलू बड़े बनके तयारे तो अब हम इसे सेकेंगे बैटर को हम बेकिंग सोडा डालके इसे हम हिला दे और अपम मेकर को गेस के उपर रखके हम इसे गरम कने के लिए रख देंगे सारे अपम मेकर के साचे में हम थोड़ा थोड़ा तेल डालके इसे ग्रीस करेंगे अब हम आलू बड़ा को बैटर में डालेंगे और इसे चम्मच की सहायता से आलू बड़ा को ऐसे बैटर से चारो और अच्छी तरह से कोट करेंगे और अपम मेकर में इसे हम सेखने के लिए डालेंगे इस प्रकार हम सारे आलू बड़ा को बेटर से कोट करके सारे सांचे में इसे सेखने के लिए डाल देंगे तीन आलू में से छे आलू बड़ा बनके तयार हुए है अब हम इसे ढखके तीन से चार मिनट तक सेटने के लिए छोड़ देंगे चार मिनट हो गई है तो आलू बड़ा को हम चेप करते हैं देखिए नीचे की साइड से आलू बड़ा सिक्के तयार है तो आलू बड़ा को हम पलटा देंगे इस प्रकार सारे आलू बड़ा को हम पल्टा देंगे मैंने गेस का फ्लेम बिल्कुल स्लो किया है इसे हम बिल्कुल स्लो आज पर इसे हम पकाएंगे ताकि आलू बड़े हैं वो जले ना सारे आलू बड़ा को मैंने पल्टा दिया है अब वापस हम चम्मच में थोड़ा तेल लेके सारे साचे में किना रखके साइड हम तेल डाल देंगे और वापस इसे हम ढखके पकाएंगे दूसरी साइड से भी हम आलू बडा को चेक करते हैं देखिए आलू वड़ा सिखके तयारे तो आलू वड़ा को हम प्लेट में निकालेंगे दोनों साइड से आलू वड़ा को हम गोल्डन ब्राउन होने तक सेखेंगे देखिए सारे आलू वड़ा है वो नीचे की साइड से सिख गए है तो आलू वड़ा को हम प्लेट में निकालेंगे और इसे सर्विंग प्लेट में सौर करेंगे सारे आलू वड़े बनके तयारे मैंने इसे टोमेटो केचप के साथ सौर किया है आप इस रेसिपी को घर पे जरू प्राए कीजिए और मुझे कॉमेंट में फिल्बेक दीजिए कि आपको ही मेरी रेसिपी कैसी लगी अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबार आप फिर मिलेंगे तब तेक लिए थेंक यू बाई